क्वेश्चन 9 है, if Q zero comma one is equidistance from P and R. Q क्या है, इक्विडिस्टेंस है P और R से, इसका मतलब डिस्टेंस फॉर्मूले से अगर हम इनकी डिस्टेंस निकालेंगे यानी PQ और PR क्या होने चाहिए आपस में, इक्वल होने चाहिए। जब वो कह रहा है हमसे कि जो PQ है, सॉरी जो Q है वो P और R point दो पॉइंट से इक्विडिस्टेंस पे है, इसका मतलब QR और QP दोनों क्या होने चाहिए आपस में, इक्वल होने चाहिए। पहली कंडीशन यहां से मिलेगी। दूसरा साथ साथ वो कह रहा है हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, x की, तो उसी सिचुएशन से जब हम इन दोनों वैल्यू डिस्टेंस को क्या करेंगे आपस में इक्वल करेंगे तो वहां से हमको कैलकुलेट करके x की वैल्यू मिलेगी। साथ ही साथ क्या कह रहा है, also find the distance QR and QPR, ठीक है, QR और PR भी फाइंड करनी है। तो करते हैं, हमें जो इन्फॉर्मेशन गिवन है Q है क्या, इक्विडिस्टेंस है, तो यहां से अगर इक्विडिस्टेंस है तो हम क्या लिख सकते हैं, गिवन Q P से और R से इक्विडिस्टेंस पे है, इसका मतलब PQ और QR की जो डिस्टेंस होगी वो क्या होंगी आपस में, इक्वल होंगी। अब अगर हम using distance formula, form, distance formula का इस्तेमाल करेंगे तो मैं PQ को क्या लिख सकता हूं, अंडर रूट करके लिख सकता हूं, अंडर रूट फॉर्मूला अप्लाई कर लेता हूं, x two minus x one, x two zero, x one five, तो जीरो माइनस फाइव का square plus y two minus y one का स्क्वायर, वाई टू वन और वाई वन माइनस थ्री, तो फॉर्मूले में भी माइनस होता है, y two minus y one, minus जब मैं करूंगा तो वाई वन की वैल्यू भी माइनस है तो माइनस माइनस हो जाएगा ये, प्लस ऐसे ही आगे लिखा जा सकता है अंडर रूट, इधर भी डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लेते हैं, क्यू आर कह रहा है, ठीक है, क्यू आर की डिस्टेंस क्या होगी, आज सेकेंड में लिख रखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, हाँ इसकी इनकी अगर आगे पीछे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि नेगेटिव आ जाएगा या फिर पॉजिटिव आ जाएगा, दोनों ही केस में क्या हो जाता है, स्क्वायरिंग करने पे वो सेम रिजल्ट ही देते हैं। तो फिलहाल क्यू आर कह रहा है, तो हमारे पास जो एक्स टू की वैल्यू है वो एक्स है और जो एक्स वन की वैल्यू है वो जीरो है, एक्स माइनस जीरो का square plus y two minus y one, y two six, y one one, तो सिक्स माइनस वाई वन का स्क्वायर। दोनों तरफ क्या कर लेते हैं हम, पहले कैलकुलेट कर लेते हैं फिर स्क्वायरिंग कर देंगे दोनों तरफ ताकि अंडर रूट सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पे सॉल्व करने पे ये माइनस फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस थ्री और वन फोर हो जाएगा, यानी फोर का स्क्वायर, फोर का square is equal to under root again x का स्क्वायर और यहाँ सिक्स माइनस वन फाइव का स्क्वायर। यहाँ पे जब हम सॉल्व करेंगे तो अंडर रूट के अंदर अंडर रूट के अंदर आएगा ट्वेंटी फाइव का square twenty five minus five का भी हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन, और इधर आएगा हमारा एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा लेकिन फाइव का स्क्वायर बन जाएगा ट्वेंटी फाइव। इन इस तरफ अगर हम ऐड कर देंगे, इस तरफ ऐड करके ट्वेंटी फाइव और सिक्सटीन को ऐड करके ये हो जाएगा सिक्स और फाइव वन इलेवन और टू और थ्री यानी फोर्टी वन। तो ये आ जाएगा हमारा root forty one is equal to, यहाँ कुछ नहीं कर सकते हम अभी फिलहाल, तो इसको एज इट इज लिख देते हैं x square plus twenty five. अब क्या करते हैं, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। दोनों तरफ स्क्वायरिंग करने पे हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, ये जो अंडर रूट है वो सॉल्व हो जाएँगे, तो सिर्फ बचेगा forty one is equal to x square plus twenty five. Clearly मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, एक्स स्क्वायर इस तरफ लिख देते हैं, लेकिन हो क्या रहा है ट्वेंटी फाइव वहाँ जा रहा है फोर्टी वन के साथ, तो फोर्टी वन से ट्वेंटी फाइव माइनस हो जाएगा, तो x square is equal to आएगा फोर्टी वन माइनस ट्वेंटी फाइव। तो माइनस जब करोगे आप एक्स स्क्वायर इक्वल टू ये बन जाएगा सिक्सटीन, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, अगर x square equal to sixteen है तो एक्स इक्वल टू का प्लस माइनस रूट सिक्सटीन, ठीक है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आएगी, रूट सिक्सटीन की वैल्यू होती है फोर, तो एक्स की दो वैल्यू होंगी, एक प्लस फोर और एक माइनस फोर, तो एक्स की ये दो वैल्यू आई। अब हमसे क्या कह रहा है, ये, ये कंडीशन तो है ही, साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको क्यू आर और पी आर की वैल्यू भी फाइंड करनी है। क्यू आर ऑलरेडी है, तो अगर मैं यहाँ पे सीधे सीधे एक्स की वैल्यू रख दूँ, कहाँ पे, क्योंकि क्यू आर को जब मैंने सॉल्व किया था फाइनली रिजल्ट क्या बना था, root x square plus twenty five. तो अगर मैं यहाँ पे रख दूँ तो काम आसान हो जाएगा मेरा सीधे सीधे, और पी आर के लिए तो मुझे थोड़ा मेहनत करनी ही पड़ेगी क्योंकि मैंने पी आर पहले निकाला नहीं है, ठीक है। तो यहीं पे मैं क्यू आर निकाल लेता हूं। तो हमारा जो क्यू आर का फाइनल रिजल्ट था दिख रहा है ना, Q R equal to last में कितना आया था, क्यू आर जब मैंने सॉल्व किया था यहाँ राइट हैंड साइड, तो ये बना था एक्स स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे एक्स की जो वैल्यू आ गई वो लिख देते हैं, और क्योंकि एक्स की क्या आ रही है, एक्स की दो वैल्यू आ रही है, तो हमारी क्यू आर की भी दो वैल्यू आएँगी, लेकिन क्योंकि एक्स स्क्वायर है तो चाहे मैं माइनस फोर रखूँ चाहे प्लस फोर रखूँ सेम रिजल्ट आना है। तो एक बार अगर मैं क्या रख दूँ, एक्स की जगह माइनस फोर रख सकता हूँ, तो तब मेरे पास जो रिजल्ट आएगा वो कितना आएगा, फोर का स्क्वायर अगेन सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव, सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव यहाँ पे जैसे किया था फोर्टी वन, तो ये आएगा रूट फोर्टी वन। ऐसे ही मैं क्या कर सकता था, मैं कर सकता था अंडर रूट एक्स की जगह वैल्यू क्या है, फोर भी तो है ना, प्लस फोर, तो प्लस फोर रखता तो फोर का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फाइव बनता, अगेन सेम ही रिजल्ट आता, फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी फाइव, तो दोनों ही कंडीशन में मेरा जो सॉल्यूशन आने वाला है वो रूट फोर्टी वन ही आने वाला है। तो ये तो क्यू आर की वैल्यू होगी। अगेन मुझे क्या ढूंढना है, मुझे ढूंढना है P R, P R find कर लेते हैं। तो पी आर इक्वल टू हो जाएगा पी आर डिस्टेंस फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है? X two minus x one तो x two minus x one plus y two minus y one तो आर बाद में लिखा है तो ये रहा हमारा आर यानी x minus five अब हम x नहीं लिखेंगे क्योंकि हम x की वैल्यू फाइंड कर चुके हैं, या फिर लिख लेते हैं क्योंकि बाद में हमको दो वैल्यू पुट करनी है तो पहले x रख लेते हैं, फिर बाद में एक एक करके वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, एक बार प्लस फोर रख देंगे, एक बार माइनस फोर तो x minus five x minus five का स्क्वायर ऐसे ही six minus minus three six minus minus three है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस थ्री तो कैलकुलेट कर देते हैं। ये बनेगा हमारा x minus six five अब जाके हम वैल्यू रख लेते हैं, क्योंकि कैलकुलेट करेंगे तो फिर से हमें a plus a minus b का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। एक बार प्लस फोर रख लेते हैं, यानी फोर माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस यहाँ पे six minus six plus three nine का स्क्वायर। ये कब था? जब मैंने प्लस फोर रखा था। ऐसे अगर अगर मैं माइनस फोर रखता तो ये बन जाता माइनस फोर माइनस फाइव अपनी जगह पे रहता इसका स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर। ठीक है, एक बार x की जगह पे प्लस फोर रख रखा है क्योंकि x की कितनी वैल्यू आई थी? X की दो वैल्यू आई थी, प्लस फोर और माइनस फोर। एक बार प्लस फोर रख दिया, एक बार माइनस फोर रख दिया। तो कैलकुलेट करने पे मेरे पास जो पी आर की वैल्यू आती है, फोर में से फाइव माइनस करेंगे, माइनस वन का स्क्वायर और नाइन का स्क्वायर तो एट्टी वन होता ही है। साथ ही साथ यहाँ इस तरफ माइनस फोर और माइनस फाइव माइनस नाइन का स्क्वायर और दूसरी तरफ क्या है, नाइन का स्क्वायर एट्टी वन। तो यहाँ पे कैलकुलेट करने पे ये हो जाएगा वन का स्क्वायर वन ही होता है प्लस एट्टी वन, सॉल्व करने पे ये बन जाएगा रूट एट्टी टू। और इधर देखते हैं इधर क्या बनता है, नाइन का माइनस नाइन का स्क्वायर भी एट्टी वन ही होता है, प्लस नाइन का भी एट्टी वन, तो ये अगेन बनेगा मेरे पास एट्टी वन प्लस एट्टी वन। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, कितने एट्टी वन आ गए, टू, यानी टू इंटू एट्टी वन। तो ये यहाँ तो रूट एट्टी टू था ही, यहाँ से कितना आया एट्टी वन, बाहर आके क्या बन जाएगा, नाइन बन जाएगा। क्योंकि रूट एट्टी वन की वैल्यू क्या होती है, जब भी रूट ऐसे मल्टीप्लीकेशन में होते हैं, प्लस में नहीं, मल्टीप्लीकेशन में जब होते हैं तो वो क्या होते हैं, डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं अलग अलग, यानी रूट टू को भी मिल जाएगा और रूट एट्टी वन को भी। रूट टू तो सॉल्व हो नहीं सकता, लेकिन रूट एट्टी वन सॉल्व हो सकता है, तो एट्टी वन बाहर आके बन जाएगा नाइन। इसके साथ मल्टीप्लीकेशन में क्या था, रूट टू। और ये सिचुएशन आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। एट्टी वन और एट्टी वन, टू एट्टी वन, जैसे हम पहले तक फॉर्मूले लिखते थे ना, सिंपली टेबल लिखते थे। सिंपली टेबल क्या लिखते थे, टू प्लस टू क्या होता है, फोर, फिर two plus two plus two कितना होता है, सिक्स। लेकिन हम two plus two plus two लिखने से better two multiply by three कितने बार आ रहा है, वन टू थ्री, टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दोगे तो सिक्स आ जाएगा। सेम रिजल्ट यहाँ eighty one eighty one two times add हो रहा है, तो सिंपली इसको two multiply by eighty one लिखा जा सकता है, ठीक है। तो फाइनली हमारे पास पी आर की value I root eighty two and nine root two.
उम्मीद करता हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.